Hello students, welcome to JK Toppers. So good morning to all of you. So यहाँ पे आज JKSSB Wildlife के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। जैसे कि मैं आपको बता देती हूँ कि जो JKSSB Wildlife guard के जो फॉर्म हमने अप्लाई किए थे उसका जो रिटर्न है वो 29 मई को बोला गया है, यानी कि उसकी टेंटेटिवली डेट 29 मई को है। और टेंटेटिवली डेट सबसे पहले जेकेएसएसबी देती है, then आपको, अ, 10 जून के अंदर अंदर जो है आपका जेकेएसएसबी का ये पेपर कंडक्ट करवा देगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, what is the circumference of Mansar lake. ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है, ये जो मैं आपको क्वेश्चंस आज करवा रही हूँ, ये सब क्वेश्चंस किस में पूछे गए हैं आपको, ये JKSSB Wildlife guard में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, उसका ये एक मॉडल टेस्ट पेपर है, वहाँ पे ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखिए क्वेश्चन हमें कहता है कि मानसर लेक जो है उसका सरकमफ्रेंस कितना है। तो ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जिसको भी पता है तो वो नीचे फटाफट कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो क्या है इसका सही आंसर? सो सही आंसर जो है यानी कि ए 4 किलोमीटर। ठीक है, तो सरकमफ्रेंस जो है वो मानसर लेक का कितना है, वो है आपका 4 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, Who led the famous Nishat Garden in Jammu and Kashmir. ठीक है, तो फेमस है ये निशांत गार्डन जम्मू एंड कश्मीर का, तो ये कहाँ पर है? देखिए ऑप्शन आपके पास चार हैं, नूर जहां, अकबर, निशांत खान, आसिफ खान। तो कौन है? तो ये देखिए सही आंसर क्या है आपका, आसिफ खान। नेक्स्ट है, Who led the Shalimar Garden in Jammu and Kashmir. अभी भी कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो मुझे कह रहे हैं कि आउट ऑफ सिलेबस है। It's okay, कोई बात नहीं, आउट ऑफ सिलेबस है। जब आपको पेपर में भी आउट ऑफ सिलेबस ही पूछा जाएगा तो तब भी आप वहाँ पे बोलिएगा कि आउट ऑफ सिलेबस है, हमें ये नहीं करना है। ठीक है, तो जिसको आउट ऑफ सिलेबस लग रहा है तो मैं बार-बार कहती हूँ कि आप वीडियो को स्किप कर सकते हो। तो इसमें पूछता है हमें जो शालीमार गार्डन है जम्मू एंड कश्मीर में, तो उसके लेड कौन है? तो देखिए चार ऑप्शन है। ए ऑप्शन जो है Akbar, B option Shahjahan and C option जो है जहांगीर और डी ऑप्शन है आपके पास हुमायूं। चार ऑप्शन आ गए आपके पास। तो सही आंसर क्या है आपका, यानी कि सी पार्ट जहांगीर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। जिसको क्वेश्चन दिख रहा है जैसे कि, तो जिसको इसका आंसर पता है वो नीचे फटाफट लिखते चलिए आंसर।
साथ साथ करोगे तो तभी आपको ये रिवीजन होगी, तभी आपके ये दिमाग में बैठेगी, ठीक है। तो देखिए थर्टी फोर्थ क्वेश्चन जो है हमें कहता है कि the Supreme Court directed the Union Environment Ministry to declare how much area around twenty one national parks, ठीक है, नेशनल पार्क्स ट्वेंटी वन और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के इर्द गिर्द, ठीक है, across the country as eco sensitive zone कौन सा है, कितना है, ठीक है, तो उसके अराउंड का एरिया बताना है। तो देखिए ऑप्शन आपके पास चार हैं, seven kilometre, fifteen kilometre, ten kilometre and five kilometre, ठीक है, चार ऑप्शन आपके पास आगे। तो सही आंसर क्या है आपका? बिल्कुल सही आंसर जो है यानी कि टेन किलोमीटर का क्या है आपके पास वहाँ का एरिया, कहाँ का, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास इर्द गिर्द। नेक्स्ट है who is the author of eye witness partial observation book. अब इसके ऑथर कौन है जो बुक है पार्शियल ऑब्जर्वेशन, ठीक है, तो इसके ऑथर जो हैं आपके पास वो हैं आपके यानी कि कपिल सिब्बल, ठीक है, तो यानी कि ये ऑप्शन जो है ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bagurumba folk dance related with which tribe and state, ठीक है, अब जो ये बागुर रुम्बा जो ये एक डांस है ये किसके रिलेटेड है, यानी कि इसका ट्राइब क्या है और ये कौन सी स्टेट में होता है, कौन लोग इस डांस को करते हैं। तो देखिए चार ऑप्शन है आपके पास, तो सही आंसर क्या होगा हमारा, यानी कि नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास महामाना टू मैदान मोहन मलविया। ऑप्शन देखिए दादा भाई नेहरू जी हैं, गोखले गोपाल कृष्णा गोखले है, महात्मा गांधी हैं या बाल गंगाधर तिलक हैं, मदन मोहन मालवीय। तो कौन है ये? ये हैं आपके कौन, सी यानी कि महात्मा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which one of the following stars is nearest to the earth. जो हमें ऑप्शन दिए गए हैं निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा स्टार है जो बिल्कुल अर्थ के साथ है, यानी कि अर्थ के पास है, पोलराइज, अल्फा सेंचुरी, सन या सीरियस। तो क्या है आपके उधर, सन, ठीक है, ये बिल्कुल किसके साथ है, स्टार और अर्थ के नियरेस्ट।
नेक्स्ट देखिए, द टर्म ऑफ लोकसभा, ठीक है, option A can not be extend under any circumstances, कोई भी आ, इसके अंदर सबस्टांसेस आते हैं, यानी कि कोई भी आते हैं सर्कमस्टांसेस लोकसभा के अंदर, तो वो क्या एक्सटेंड नहीं करेगी, या एक्सटेंड करेगी सिक्स मंथ के लिए एट अ टाइम, या एक्सटेंड करेगी वन ईयर के लिए, या एक्सटेंड करेगी टू ईयर के लिए। तो देखिए सही आंसर जो है आपका यानी कि डी पार्ट, ठीक है, ये क्या करेगी, can be extended for two years at the time of proclamation of emergency. Okay, next है economic growth is usually coupled with dash. Economic growth जो है किसके साथ है, ये ऑप्शन देखिए आपको दिख रहे हैं चार ऑप्शन, तो सही आंसर क्या होगा आपका, सही आंसर जो है आपका यानी कि बी इन्फ्लेशन, ठीक है, इन्फ्लेशन जो है वो बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following countries has decided to purchase 126 Rafale fighter aircrafts from France. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने ये फैसला किया है कि वो क्या खरीदेगी, 126 राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदेगी, कहाँ से, फ्रांस से खरीदेगी। ठीक है, तो ये देखिए आपके पास ऑप्शन कौन सी कंट्री ने ये फैसला किया है। ऑप्शन ए जो है आपको कहता है Iraq, option B China and option C Bangladesh, option D Afghanistan and option E जो है इंडिया। तो सही आंसर जो है यानी कि हमारा इंडिया। ठीक है, तो इंडिया ने ये फैसला किया है कि वो फ्रांस से क्या करेगी, 126 राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which of the following diseases is considered as completely eradicated from India as no case of the same has been reported in last one year. ठीक है, तो इसमें हमें पूछा है कि जो डिजीज़ है, ठीक है, तो कौन सी डिजीज़ है वो लास्ट वन ईयर से जो है, तो जो ऑप्शन है हमें उन्हीं में से बताना है। ठीक है, ऐसा ना समझो कि आप वन ईयर से लास्ट बोलोगे तो कोरोना हो जाएगा, कोविड हो जाएगा, कुछ नथिंग एल्स। ओके, तो देखिए ऑप्शन जो है हमारे पास polio, tuberculosis, cancer, swine flu या अस्थमा।
सही answer A polio. Next question देखिए, Which of the following countries in India's neighborhood is facing charges of violation of human rights of Tamilians living, living there? कौन सी कंट्री है हमारी इंडिया की ये पड़ोसी, पड़ोसी, पड़ोसी पता है ना, नेबरहुड जो इसके फेसिंग पे है, ठीक है, यानी कि, अ, फ्रंट साइड पे है। तो वो देखिए आपके पास ऑप्शन देखिए चार हैं, सॉरी फाइव ऑप्शन है आपके पास, श्रीलंका, म्यांमार, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, नेपाल। तो सही आंसर क्या है आपका? सही आंसर जो है यानी कि A part Sri Lanka. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not an important function of RBI. RBI की फुल फॉर्म होगी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। अब इनमें से जो हमें ऑप्शन दिए गए हैं इन्हीं में से कौन सी जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है आरबीआई की नहीं है, ठीक है, आरबीआई की नहीं है यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की नहीं है। देखिए ऑप्शन आपके पास पाँच दिए गए हैं, ये देखिए यहाँ पे पढ़िए इसको, क्या ऑप्शन है आपके पास, जिसको इसका आंसर आता है वो नीचे लिखते चलिए। तो सही आंसर क्या है आपके पास? सही आंसर जो है यानी कि C part, devising foreign trade policy of India, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Miss Kamla Persad Bissessar who was on a visit to India recently is the. तो मिस्टर कमला प्रसाद जो हैं इन्होंने क्या किया है, ये कौन है जो इंडिया में विजिट किया था इन्होंने अभी अभी? तो देखिए ये पांच ऑप्शन हैं, president of Trinidad and Tobago, Tobago, prime minister of Trinidad and Tobago, president of Fiji या प्राइम मिनिस्टर ऑफ फिजी या नन ऑफ these. तो ये कौन है? कमला प्रसाद बिस्व बिसेसर, ठीक है, जो इंडिया में आए थे, जिन्होंने इंडिया में विजिट किया था, तो वो थे आपके यानी कि B prime minister of Trini, Trinidad and Tobago. Next चलते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है which of the following statement pertaining to present economic situation of the world is are true. अब हमें देखना है इकोनॉमिक सिचुएशन के तहत कौन सी स्टेटमेंट जो है इन ऑप्शन में से सही है। तो यहाँ पे आप देखिए ये ऑप्शन है आपके पास, ठीक है, तीन ऑप्शन है, तो सही आंसर क्या है आपका? सही आंसर जो है आपका यानी कि China and India are making very good progress on the economic front, though India is a little slower that than China. And B जो है आपके पास UK and almost all European nation are now out of economic crisis. ठीक है, सो ये दो जो ऑप्शन है आपके बिल्कुल सही हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Which country topped the global innovation index G H twenty twenty? ठीक है, तो कौन सी कंट्री है जो टॉप पे आई है? तो देखिए ऑप्शन जो है 2020 में पूछा गया है, तो ऑप्शन आपके पास चार ऑप्शन है, Switzerland, Sweden, United States of America and Netherlands. ठीक है, चार ऑप्शन आप आग, आगे आपके पास, तो सही आंसर क्या है आपके पास? यानी कि ए पार्ट स्विट्ज़रलैंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछता है? Which institute topped the Times Higher Education यानी कि T H E world university ranking 2021। अब 2021 का हमें बताना है कि पूरे वर्ल्ड की जो यूनिवर्सिटी है वो रैंक, अ, कौन से रैंक पे आई है, ठीक है, टॉप पर आई है, और कौन सा इंस्टीट्यूट है वो। ठीक है, तो ऑप्शन आपके पास चार दिए गए हैं, तो सही आंसर क्या है आपके पास? यानी कि सही आंसर जो है आपके पास वो है आपका B part, university of Oxford. ठीक है, ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी भी होती है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has ranked dash position in the global innovation index 2020। अब 2020 का जो ये ग्लोबल इनोवेशन एक इंडेक्स है, ठीक है, इस पर जो इंडिया है वो कितने रैंक पर आई है, ठीक है, कौन सी पोजीशन पर आई है। तो देखिए सही आंसर क्या होगा आपका? सही आंसर जो है यानी कि फोर्टी एट्थ रैंक पर आई है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है cabinet approved MOU signed between India and dash to improve the quality and testing of Indian textile. ठीक है, जो कैबिनेट है उन्होंने अप्रूव किया है एमओयू को और साइन किया है किसके बीच, इंडिया और किसके बीच, अ, ये साइन किया है कि ये क्या करेंगे, इम्प्रूव करेंगे क्वालिटी, तो वो हैं आपके यानी कि इंडिया और जापान। ठीक है, डी आपका सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमें पूछता है कि cabinet approved MOU between India and dash for cooperation in the field of geology and mineral resources. ठीक है, इंडिया और कौन सी ये कंट्री है? तो वो है आपकी कौन सी, यानी कि फिनलैंड। ठीक है, सी पार्ट जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, India, Japan and dash agreed to launch a resilient supply chain initiative in the Indo Pacific region. India, Japan और कौन सी कंट्री है जिसने ये लॉन्च किया है कि ये क्या करेगी, सप्लाई चेन इनिशिएटिव करेगी किसमें, इंडो पैसिफिक रीजन में। तो सही आंसर क्या है इसमें, यानी कि सही आंसर जो है आपका ए, ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए next question, which wrestler was awarded the Rajiv Gandhi Khel Ratna award 2020। ठीक है, तो कौन से रे, जो रेसलर थे उन्होंने ये जीता था अवार्ड, जिस अवार्ड का नाम था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 में। तो ऑप्शन ए राहुल आवारे, विनेश फोगट या बजरंग पूनिया या योगेश्वर दू। ठीक है, सही आंसर क्या है आपका, यानी कि बी पार्ट विनेश फोगट। ठीक है, ये हो गया आपका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की चलते हैं, which of the following launched the India component of the nationally determined contributions, यानी कि एनडीसी की फुल फॉर्म क्या होगी, nationally determined contribution transport initiative for Asia, यानी कि टीआईए। तो इनमें से कौन है, कौन सी है जिसने ये लॉन्च की है इंडिया में? तो ये है आपकी सही आंसर क्या है, सही आंसर जो है यानी कि डी, नीति आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूम कम कर देते हैं थोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछता है, Which of the following RPF personnel was honoured with Jeevan Raksha medals? Option A late Shri Jagbir Singh, option B Shivcharan Singh and C Mukesh Kumar Meena and D option all of the above.
तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? सही आंसर जो बिल्कुल सही है वो है आपका यानी कि D part, all of the above. Late Shri Jagbir Singh भी, शिवचरण सिंह भी एंड मुकेश कुमार मैना भी। ठीक है, तो ये तीनों हैं आपके, तो ये आपके आगे सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which state government has set up a council for the conservation of biological diversity? ठीक है, सो कौन सी ये स्टेट गवर्नमेंट है? तो ये है आपकी डी यानी कि जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, टाइम दे रही हूँ आपको, तो जल्दी से बताइए भी मुझे नीचे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है who developed and launched healthy air herbal based immunity to boost room freshener product to contain the spread of COVID nineteen. ठीक है, तो ये एक डेवलप्ड भी किया है और लॉन्च भी किया है यानी कि हेल्थी एयर हर्बल बेस पर। ठीक है, तो ये क्या करेगी, हमारी जो इम्यूनिटी होती है यानी कि हमारी जो अंदर की ताकत शक्ति होती है उसको बूस्ट करने के लिए। ठीक है, और रूम फ्रेशनर प्रोडक्ट भी हैं और contain the spread of COVID. तो क्या है इसका सही आंसर? सही आंसर जो है यानी कि A part D I A T. Next देखिए, Japan announced emergency loan of dash for India to fight COVID nineteen pandemic. अब मुझे बताइए कि जब ये कोरोना, ठीक है, कोरोना था तो यानी कि कोविड नाइन्टीन था, तो उस वक्त जापान ने जो अनाउंस किया था इमरजेंसी लोन के लिए, ठीक है, उन्होंने अनाउंस किया था कि जो ये इससे लड़ रहे हैं यानी कि हमारी जो इंडिया कोरोना से लड़ रही है तो उनको एक इमरजेंसी लोन मिलेगा। कितना दिया था इन्होंने? नीचे ऑप्शन है आपके पास, सही आंसर क्या है आपका? सही आंसर जो है बिल्कुल यानी कि सी पार्ट साढ़े यानी कि साढ़े तीन हज़ार, सॉरी साढ़े तीन हज़ार करोड़। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इंडिया का एम क्या है कि वो क्या पाना चाहती है? सौ एम टी कोल गैसिफिकेशन टारगेट किसके द्वारा, यानी कि कब ये सो ये हमारी इंडिया कहती है कि हमें ये एम जो है अचीव करना है, 2024 में करेगी, 25 में, 28 में या 30 में?
तो सही आंसर क्या है, यानी कि 2030 में। अभी क्या चल रहा है, 2022, ठीक है। नेक्स्ट है which is the multi barrel rocket launch, यानी कि फुल फॉर्म होगी M B R L, system produced in India. तो कौन सा मल्टी बैरल रॉकेट है जो ये लॉन्च किया है इंडिया में? ऑप्शन चार आपको दिए गए हैं। सही आंसर क्या होगा आपका, यानी कि पिनाका, ठीक है, पिनाका जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है former president Pranab Mukherjee who passed away recently served as the president of India from, ठीक है, जो प्रणब मुखर्जी प्रेसिडेंट थे जब, तब उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक रिसेंटली वो किस चीज़ में पास हुए थे प्रेसिडेंट से, ठीक है, हमारे इंडिया के थे, तो कितने से कितने तक ये रहे हैं प्रणब मुखर्जी, तो ये रहे हैं हमारे 2012 से 17 के बीच, 17 तक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछता है हमें, नेक्स्ट क्वेश्चन है which state government passed a resolution against the centre's farm ordinances, ठीक है। ऑप्शन चार आपके पास, ऑप्शन ए जो है हरियाणा एंड ऑप्शन बी जो है तमिलनाडु एंड ऑप्शन सी जो है पंजाब, ऑप्शन डी जो है आपके पास बिहार। तो सही आंसर क्या है आपका, यानी कि सी पंजाब जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें पूछता है कि which language is called as the Italian of the East, तो कौन सी भाषा से ये इनको कहा जाता है? सही आंसर है आपका तेलुगु। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है how many crores did Indian Railways demand for setting up pension fund, ठीक है, तो कितने करोड़ जो है ये आ, काम करेगी इंडियन रेलवे पर डिमांड करी है इन लोगों ने। तो देखिए ऑप्शन क्या है, पेंशन फंड जो है, तो सही आंसर जो है आपके पास यानी कि B fifty thousand crore. Next question है हाउ है who has been appointed as new northern command chief, ठीक है, तो वो हैं आपके क्या, नॉर्थन कमांड चीफ जो हैं वो कौन है आपके, यानी कि वो हैं आपके वी के जोशी, ठीक है। और जो अभी हैं प्रेजेंट में तो वो आप मुझे नीचे लिखिए कमेंट बॉक्स में। अगर अभी भी यही हैं तो भी लिखिए, अगर नहीं है तो अगर कोई और है तो तब भी नीचे लिखिए कि नया, न, ये नॉर्थन कमांड चीफ कौन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Novak Djokovic won his record men's single title. तो ये एक टाइटल दिया गया है और जो, अ, जीते हैं कौन, देखिए कौन से रिकॉर्ड में, सेवन्थ में, नाइन्थ में, एट्थ में या सिक्स्थ में। सही आंसर जो है यानी कि आपका सही आंसर हो गया सी, एट्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है when Udan scheme was launched. अगर जिसको पता है तो नीचे लिखिए फटाफट। तो जो उद्यान है स्कीम जो है उद्यान स्कीम ये किसने लॉन्च की है, तो यहाँ कब ये लॉन्च हुई है, 2018, 17, 16 या 19 में। तो सही आंसर क्या है, यानी कि 2017 में ये उद्यान स्कीम लॉन्च हुई है। नेक्स्ट है new tax regime reduces tax payable for individuals earning. कितनी अर्निंग है नए टैक्स में? ऑप्शन देखिए आपके पास चार ऑप्शन है। तो सही आंसर कौन सा है आपका, यानी कि बी 12 टू 15 लाख, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which country became a global data centre. तो कौन सी कंट्री है जो अभी ये ग्लोबल डाटा सेंटर के आई है? तो option A Pakistan, India, Indonesia या ईरान। बी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state bagged first position for implementation of P M M V Y. ठीक है, सबसे पहले ये लिखना है आपने, देन आपने ब्रैकेट डालनी है, जो इसकी फुल फॉर्म होगी वो नीचे लिखनी है, देन ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। और इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो 98 क्वेश्चन आपको देती हूँ और 99th क्वेश्चन जो है who appoints the central chief information commission. तो कौन अपॉइंट करता है इनको, तो वो करते हैं कौन, यानी कि वो करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। ये पार्ट जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन जो हमारा आज का क्लास का है वो है what is the maximum number of information commission allowed for appointment.
ठीक है, तो कौन से नंबर की इंफॉर्मेशन रहती है? Option A twelve, option B ten, option C जो है आपका फाइव एंड ऑप्शन डी जो है आपके पास एट। तो सही आंसर क्या है आपका, यानी कि सही आंसर हो जाएगा आपके पास ए पार्ट। ठीक है, ए पार्ट जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो इसी के साथ आज की हमारी जो क्लास है JKSSB Wildlife guard की, तो वो ख़त्म होती है। सो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ये बच्चों तक पहुंचाइए, क्योंकि रिटर्न टेंटेबली डेट पर भी हो सकता है। ठीक है, कोई ना भी कहने की चांसेस नहीं है, बट हो भी सकता है, और अगर नहीं भी होगा तो टेन जून के अंदर अंदर यानी कि ट्वेंटी तक आपकी जो अपडेट होगी रिटर्न की तो वो आपको मिल जाएगी। ठीक है, इसी के साथ आज की हमारी वीडियो यहाँ पे समाप्त होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। Bye bye, take care.